दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन प्लान के, जैसा कि आपने हमारा थंबनेल देखा होगा, इसी को डिस्कस करेंगे, जिसका साइज़ है 25 क्रॉस 45। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं और उन्होंने हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल किया, उन्होंने हमें कांटेक्ट किया। हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है अगर आप हमें कांटेक्ट करना चाहते हैं, लेकिन केवल पेड यूज़र ही कांटेक्ट करें। आप हमें कांटेक्ट करके अपना घर, मकान या किसी रेस्टोरेंट, होटल जो भी बनवाना चाहते हैं उसका मैप क्रिएट करवा सकते हैं। उसका टू डी थ्री मैप दोनों क्रिएट कर किया जाता है, लेकिन वो पेड सर्विस होगी। उसके लिए हमारा नंबर आपको व्हाट्सअप पर मिल जाएगा। व्हाट्सअप का हमारा नंबर है, आप वहाँ पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो जो आज का टॉपिक है, जो आज का हमारा मॉडल है 25 क्रॉस 45 का विथ car parking, उसको हम डिस्कस करेंगे। इसका टू डी और थ्री डी मैप दोनों। तो जो भी आपको उसमें रिक्वायरमेंट लगे, कमी लगे या आपको अच्छा लगे, आप हमें अपना ओपिनियन ज़रूर दें। साथ साथ अगर आपने अभी तक हमारा स्मॉल house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर मैं लगातार अपडेटेड वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसी मॉडल की आज हम बात कर रहे थे और इसी को डिस्कस करने वाले हैं। तो बहुत ही बेहतरीन प्लान मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, सबको डिस्कस किया है। तो मैं जो इसको पहले आपको जूम करके दिखाता हूँ, आपको इसका टेक्सचर वगैरह देख पा रहे हो। ये रेलिंग मैंने जो डिज़ाइन किया है, ये आपकी रेलिंग है और इसका लास्ट फ्लोर है। सबसे पहले मैं जो आप ये पेड़ देख रहे होगे, इसकी वजह से मैक्सिमम जूम नहीं कर पा रहा हूँ, तो मैं इस पेड़ को पहले हटा देता हूँ, इसके बाद आपको पूरा डिस्कस करता हूँ। तो ये देखिए मैंने पेड़ हटा दिया, अब इसका ओरिजिनल आपको व्यू देखने को मिल रहा होगा। तो ये पूरा है, मैं इसे डिस्कस करूँगा इसी प्लान को। तो सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर पर चलता हूँ। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर है दोस्तों, मैं और मैक्सिमम जूम करता हूँ जिससे आपको क्लियरिटी और ओरिजिनलिटी दिखने लगे। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ, ये आपकी रेलिंग है जो आप देख पा रहे हैं, इसका मेन डोर है और ये रेलिंग का पार्ट है और ये इसका स्लोप है जहाँ से आप अपनी फोर व्हीलर को ऊपर ले जाएंगे। तो ये मैं जूम करता हूँ तो ये देखिए फोर व्हीलर को खड़ी करने का स्पेस है जो स्टेयर्स के नीचे होगा, और स्टेयर्स मैंने थोड़ा सा पीछे से भी बनाया है जिसमें आपकी फोर व्हीलर आराम से लगभग छः फीट का मैंने यहाँ पर पार्किंग का स्पेस दिया है, जहाँ पर आप गार्डन वगैरह लगा सकते हैं और कार भी आसानी से पार्क कर सकते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एक बेडरूम मिलता है जिसको मैंने बाहर से डोर भी दिया है, साथ साथ एक वेंटिलेशन के लिए विंडो और एक यहाँ से विंडो दिया है। और ये पूरा एक आप गेस्ट रूम है या गेस्ट रूम या जो भी चाहें उस ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद ये car parking स्पेस हो गया, आप जैसे अंदर आते हैं तो ये सबसे पहले आपको मिल जाता है किचन, जो किचन का साइज़ है बहुत बड़ा किचन है दोस्तों, जहाँ पर आपको एक विंडो एक डोर भी मिलता है। साइड में ये आपका लिविंग हॉल टाइप का मिल जाता है और साथ साथ ये आपका लेटरिन और बाथरूम एक कंबाइंड मैंने यहाँ पर क्रिएट किया है। और दोस्तों ये जो आप स्पेस देख रहे हो, जगह देख रहे हो, यहाँ पर आप जाल ऊपर रखवाएंगे छत में, जिसमें वेंटिलेशन की प्रॉब्लम ना हो अंदर। तो ये तो सबसे पहले आपका एक लेटरिन बाथरूम, ये आपका किचन, ये बेडरूम और ये जाल हो गया, यहाँ का पोर्शन यहाँ ख़त्म हो जाता है।
तो जैसे आप पीछे आते हैं, ये देखिए एक आपको बड़ा सा बेडरूम मिल रहा है जिसको मास्टर बेडरूम बोलेंगे, जिसके लिए अब मैंने डोर ये दिया है, और एक ये बेडरूम मिलता है जिसके लिए मैंने डोर ये दिया है। अब हम बात करते हैं इस वाले रूम के लिए आप यहाँ पे एक विंडो रखवा सकते थे, क्योंकि यहाँ पर जाल होगा तो वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ ही साथ दोस्तों एक सबसे पीछे ये आप देख पा रहे हो, यहाँ पर भी लेटरिन बाथरूम मैंने कंबाइंड दिया है, ये इस सेपरेट इस रूम के लिए। और ये जो आपका ये सेकंड पोर्शन देख रहे हैं, ये एक जाल है जो आप सबसे पीछे अपने घर के रखवाएंगे, जिसमें वेंटिलेशन की कोई प्रॉब्लम ना हो। इस वाले जाल से जो छत पर रखेगा आपका, इस रूम से होकर यहाँ पर जाएंगे, इसके बाद आप लेटरिन और बाथरूम में जा सकते हैं। साथ साथ इस रूम से भी आप इसे जाल के नीचे वाली स्पेस में जा सकते हैं। इस रूम के लिए भी इसी जाल से वेंटिलेशन का काम करेगा ये, और इस रूम के लिए भी। साथ साथ जब आपका ये जो एक ये यहाँ पर जाल रखा होगा, ये भी आपका इस रूम और ये वगैरह पूरा यहाँ पर आपका जो लिविंग हॉल टाइप का है, सब कुछ यहाँ पर आपको वेंटिलेशन प्रॉपर तरीके से मिलने वाला है। तो आपको यहाँ पर तीन बेडरूम, मतलब दो बेडरूम मिलते हैं, साथ साथ एक मास्टर बेडरूम, आपका किचन, लेटरिन बाथरूम यहाँ पर दो मिल जाती हैं, दो जाल मिलते हैं, आपका लिविंग हॉल टाइप का मिलता है विद car parking यहाँ पर आपको मिलता है स्टेयर्स के नीचे, और आपको गार्डन के लिए भी यहाँ पर स्पेस मिल जाता है। तो ये तो पूरा प्लानिंग हो गया ग्राउंड फ्लोर का। मैं इसे जूम करके दिखाता हूँ, इसे आपको रियलिस्टिक थोड़ा लगे। ये देखिए आप मैक्सिमम जूम किया है, इसमें आपको सारी चीज़ें बहुत क्लियर कट देखने को मिल जाती हैं। और ये आपका देखिएगा इसका जो बाउंड्री का टेक्सचर वगैरह आप देख पा रहे होंगे ये तो जिसका ग्राउंड फ्लोर था। अब आप चलते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर पर। तो फर्स्ट फ्लोर मैं ऑलरेडी आपको डिस्कस कर चुका हूँ, ये इसका फर्स्ट फ्लोर है। आप मैक्सिमम जूम करता हूँ, इसमें आपको ये बाउंड्री का टेक्सचर वगैरह देखने को मिल जाए। ये दोस्तों बाउंड्री का जो मैंने क्रिएट किया है, ये आपकी रेलिंग जिसको आप बोल सकते हैं, ये रेलिंग वगैरह आप देख सकते हैं। तो इसको जूम आउट करते हैं थोड़ा सा, और इसके बाद चारों तरफ मैंने चार फुट का बाउंड्री और फ्रंट में रेलिंग ये डिजाइन किया है। और ये जो आप गुमटी देख रहे होंगे ये दोस्तों, तो स्टेट आप ढक देंगे इस गुमटी से, और इसके लिए डोर मैंने दिया, और ये आपकी रेलिंग वगैरह आप देख पा रहे होंगे। तो यही पूरा मॉडल है twenty five plus forty five का। जैसे तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। अगर आपका कोई डाउट अभी भी रह जाता तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप हमारी पेड सर्विस का यूज़ करना चाहते हैं, जैसे कि मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है, हमारा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप हमें वहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हैं। और आप किसी भी टाइप का मकान, रेस्टोरेंट या होटल वगैरह जो भी डिज़ाइन करवाना चाहते हैं करवा सकते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक स्मॉल house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.